दिल्ली की भीड बता रही है कि मोदी जी जिस तरह से आंधी के तरह आये थे उसी तरह तुफान के तरह चले जाएंगे देश में सत्ता में जो लोग बैठे हैं ताना शार रवया अपनाने का काम कर रहे हैं घमंदी हो गए हैं लोग नहीं आज देश में जिस हिसाब से काम करेंगे काम करेंगे से बेदखल हो जाएंगे बीजेपी के लोग जूट बोलने वाले लोग है यह लोग यूडिया को भी चीदी बना देते हैं यह लोग आंख फोर करके चश्मा दे देंगे अब फिर बोलेंगे देखो हमने चश्मा दिया यह जूटी पार्टी है इसलिए इन पर विश्वास मत किजेगा मोधी जी कहते हैं कि उनका गैरेंटी मजबूत गैरेंटी है गैरेंटी की बात करते हैं हम बोलते हैं मोधी जी की गैरेंटी वैसे ही गैरेंटी है जैसे चाइनीज माल होता है दो चार बार इस्तबाल करोगे और वो गैरेंटी जो है खतब हो जाता है टूट जात आपको जाता है तो जब तक चुनाओ है तब तक ही मोदी जी की गारंटी है बाकी कुछ नहीं दो करोर रोजगार का क्या हुआ पंद्रा पंद्रा लाक रुपे का क्या हुआ यह जवाब नहीं देने वाले लेकिन हमेशा जो है प्रोपगेंडा चलाने का काम करते हैं और मोदी जी को मिलने का समय नहीं है मोदी जी मिलते तो प्रियंका चोपरा से मिलेंगे किसानों से नहीं मिलेंगे लेकिन किसानों की समस्या कैसे हल होगी यह नहीं बताने किसानों से उन्होंने पिछले चुना में वादा किया था कि उनका आए दुगुना करेंगे आज किसान उपार मोधी जी ने तलवार चलाने का काम किया है यह दिल्ली की भीड़ बता रही है कि मोधी जी जिस तरह से आंधी के तरह आये थे उसी तरह तुफान के तरह चले जाएंगे पहला रैली हम लोगों ने पट्टा में किया दूसरा बॉम्बे में किया और तीसरा आज जो है डिल्ली में हो रहा है और मैं बता दूँ देश के कोने कोने में जहां भी हम लोग जा रहे हैं वहां जनता का साथ आर्शिरवाद मिल रहा है आज हम सब लोग एक जूट हुएं देश के लोकतंत्र देश के सन्विधान देश के भाईचारा को बचाने के लिए जिस हसाब से देश में बांटने का काम किया जा रहा है भाई को भाई से लड़ाया जा रहा है नफरत की राजिती की जा रही है उसलिए हम सब नेता आपकी लड़ाई के लिए हम सब लोग आए हैं और आपकी लड़ाई लड़ रहे हैं और हम लोग सब लोग चाहते हैं कि इस लड़ाई में आपका साथ मिले आपका आर्शिरवाद मिले और आपका प्यार मिले जो लोग नारा लगाते हैं अपकी बार चार सो पार उनका मुँ है कुछ भी बोलेंगे लेकिन एक बात ते हैं जनता ही मालिक है आप मालिक हैं और आपको तेह करना है कि देश के साशन में कौन बैठेगा काम करेगा आज यहां डिली की जनता से पूछना चाहते हैं वो लोग नारा लगा रहे हैं टार्गेट फिक्स कर रहे हैं अब की बार चार सो पार ऐसा लग रहा है कि पहले से ही EVM सेटिंग हो चुका है यह लोग फिर भी आप लोग उसे पूछना चाहते हैं कि आप लोग यह लोग जो नारा लगा रहे हैं क्या वो सच होगा या वो सत्ता से बेतकल करिएगा हाथ उठा के बताएए इनको सत्ता से बाहर करना है कि ने करना आज हम सब लोग देख रहे हैं कि देश में आगोशित एमरजन्सी लागू हो चुकी है देश में सत्ता में जो लोग बैटे हैं ताना शार रवया अपनाने का काम कर रहे हैं गमंदी हो गए हैं लोग और आज हम लोग किसी को गाली देने नहीं आ रहे लेकिन जो आँख से देख रहे हैं वो बताने आ रहे हैं जो महसूस कर रहे हैं वो बताने आए हैं सत्ता में लोग जो बैठे हैं विपक्ष का धर्म बनता है कर्तव बनता है कि उनसे हम लोग सवाल करें आज मेरा मानना है कि देश में सबसे बड़ा अगर दुश्मन है तो बेरोजगारी है महंगाई है गरीबी है आज यहां लोग है नौजवान है नौजवानों से पूछना चाहते हैं कितने नौजवान यहां जो है मोदी जी नंखरी दिया हाट उठा कर बताईए कोई नहीं मिलेगा मोदी जी ने कोई नोकरी नहीं दी सब कुछ जो है प्राइविटाइज कर दिया और हम लोगों ने बिहार में जब कॉंग्रेस लेफ इंडिया अलाइंस की सरकार थी सत्रा महीने में पांच लाक नोकरी हम लोगों ने देने का काम किया आज किसान तबाह है यूँ आप परिशान है लेकिन किसानों से मोधी जी को मिलने का समय नहीं है मोधी जी मिलते तो प्रियंका चोपरा से मिलेंगे किसानों से नहीं मिलेंगे अग्षे कुमार को इंटर्विव देते हैं पिछले चुना में इस बार बिल गेट्ज को बुला करके इंटर्विव देने का काम कर रहे हैं लेकिन किसानों की समस्या कैसे हल होगी ये नहीं बता रहें किसानों से उन्होंने पिछले चुना में वादा किया था कि उनका आई दुगना करेंगे आज किसान उपार मोधी जी ने तलवार चलाने का काम किया है जो हमारे अनदाता है इसलिए आप सब लोग जब लोग हम लोग जब अवाज उठाते हैं तब तब मोधी जी और उनकी जो सेल है पार्टी की उस पार्टी का सेल में कौन है एडी है, सीबी आई है, इंकम टैक्स है लालू जी को तो कई बार सताया गया मेरे उपर मुकदमा किया मेरी माँ पर, मेरी बेहनों पर मेरे जीजाओं पर मेरे फिदा के जितरे संबंदी थे सब पर केस मुकदमा किया अभी बिहार चले जाहिए कई हमारे नेताओं पर छापे मारी चल रही है कई जगा ईटी का रेप चल रहा है आईटी का रेप चल रहा है लेकिन हम लोग घबराने वाले लोग नहीं आज देश में जिस हिसाब से हेमन सुरेंजी को और अर्विन के जिवाल को गिरफतार करने का काम इन बीजेपी के लोगों ने किया है तो उनको हम बता दे कि इनके गीदर भबकी से हम लोग डरने वाले रही है हम लोग संगर्ष करने वाले लोग है और पिंजरे में तो शेर ही को कैद किया जाता है सब लोग शेर हैं आप लोगों ने तहकत दिया है आपके लड़ाई हम लोग लज रहे है कंस राज आप लोगों ने देखा होगा जब जब कंस को किसी से तकलीफ होती थी डर लगता था तब-तब जेल में लोगों को बंद कर दिया जाता था लेकिन जेल जाने से यहां कोई डरने वाला नहीं है कि तिरे लोगों को जेल भेजोगे लेकिन जब जनता जब जवाब देगी जब वोट का चोट दीजिएगा तो मोदी जी हाथ मनने का काम करेंगे सत्ता से बेदखल हो जाएंगे इसलिए यह अपनी ताकत को पहचानिएग सब लोग चुनाओं के समय आप सब लोग बोल किजिएगा वोट दीजिएगा लोगों को भी वोट दिलाने का काम किजिएगा बीजेपी के लोग जूट बोलने वाले लोग हैं यह लोग यूडिया को भी चीनी बना देते हैं यह लोग दोबर को भी हलवा दे करके परोज यह लोग आंग फोड करके चश्मा दे देंगे अब फिर बोलेंगे देखू हमने चश्मा दिया यह जूटी पाठी है इसलिए इन पे विश्वास मत कि जेगा मौझी जी कहते हैं कि उनका guarantee मजबूत guarantee है guarantee की बात करते है हम बोलते हैं मोझी जी की guarantee वैसे ही schem黃 होता है दो चाहर बार इस्तबाल करोगे और वह गैरेंटी जो है खतब हो जाता है तो जब तक चुनाओ है तब तक ही मोदी जी की गैरेंटी है बाकी कुछ नहीं दो करोर रोजगार का क्या हुआ 15 पुद्रा लाक रुपे का क्या हुआ यह जवाब नहीं देने वाले लेकिन हमेशा तो है प्रोपगेंड़ को बुर्टकाने करते हैं इसलिए आप सब लोगों को सौधान रहना पड़ेगा ने जूट के आप मोग विश्वास मत किजीगा और हम सब लोगों ने आज तश्वीर देखा आज तश्वीर क्या देखा कि आज महामहीम राश्टपती जी अडवानी जी को भाड़ तरत्र दे करके सम्मानित कर रही थी मोदी जी अडवानी जी के बगल में बैठे हुए हैं राश्टपती खड़ा होकर के सम्मानित कर रही हैं लेकिन मोदी जी खड़ा भी नहीं हुए राश्पती क्यों सम्मान में खड़ा भी नहीं हुए इससे पहले भी हम लोग ने तश्वीर देखी कि राश्पती पीछे पीछे चल रही हैं मोदी जी आगे-ागे चल रहे हैं ये हम आप सब लोगों को बताना चाहते हैं कि इनका सन विधान पे कोई विश्वास नहीं हैं ये लोग नागपुरिया कानून को लागू करना चाहते हैं आरसेस के अजंडे को लागू करना चाहते हैं इसलिए जादा कुछ ना कहते हुए एक आंक्रा हम जरूर बताना चाहेंगे देश में इंटराशनल लेबर और्गराइजेशन ने सर्वे किया है उसमें आक्रे हैं कि आग देश में बेरोजगारों में से 83 फीसदी यूवा है परहल लिखे यूवाँ में बेरोजगारी लगबग 65 फीसदी है ग्रामीं छेतरों में सिर्फ 17 पर्टिशद यूवाँ के पास ही काम है यानि भारत की आत्मा गाओं में बिरासी फीसदी युवा आज बेरोजगार है और मोधी जी इसके बार में कोई काम नहीं किया आप एक बार विश्वास कीजेगा अगर इंडिया सरकार की सरकार बनती है तो नौजवानों को हम लोग नौकरी देने का काम करेंगे बेरोजगारी को दूर करेंगे